तो ये हमारा चार डिजिट का मोबाइल नंबर बन चुका है। अब जैसे मैं दूसरे मोबाइल में इस नंबर को डाल के कॉल करता हूँ तो हमारे इस मोबाइल पर यहाँ पे कॉल आ जाती है। जैसे मैं इस कॉल को पिक करूँगा तो हम यहाँ पे बात भी कर पाएंगे। तो इस प्रकार से आप भी अपने मोबाइल में चार डिजिट का मोबाइल नंबर बना सकते हैं। कई बार ऐसी कंडीशन हो जाती है कि हमें किसी बंदे के साथ कॉल पे बात करनी हो पर हम नहीं चाहते कि उसके पास हमारा नंबर चला जाए, तो आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आप सामने वाले के साथ बात भी कर पाएंगे और आपका नंबर भी नहीं जाएगा। बस आपको अपने मोबाइल में एक सिंपल से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, तो आप अपने मोबाइल में ये सब काम कर पाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि ये कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है इसका प्रोसेस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। तो एप्लीकेशन ओपन होते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अकाउंट बना लेना है। तो अकाउंट बनाने के लिए आप यहाँ पे गूगल पे क्लिक करेंगे। तो अगर आपके मोबाइल में एक से ज़्यादा ईमेल आईडी लॉगिन होगी तो वो सब ईमेल आईडी आपके सामने शो हो जाएगी। आप जिस भी ईमेल आईडी से अकाउंट बनाना चाहते हैं आपको उस ईमेल आईडी पे क्लिक कर देना है। तो उस ईमेल आईडी से आपका इस एप्लीकेशन में अकाउंट बन जाएगा। यहाँ पर आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, दोबारा से नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। तो आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका अकाउंट बन चुका है। इसके बाद आप यहाँ पे माई लिंक्स पे क्लिक करेंगे। तो आप इस एप्लीकेशन को कितनी तरह से यूज़ कर सकते हैं उसके कुछ सैंपल आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे क्यू आर कोड बना सकते हैं जिसे स्कैन करके सीधा सीधा आपके पास कॉल आ सकती है। आप यहाँ पे सीक्रेट कॉल कर सकते हैं जिसकी कोई भी हिस्ट्री नहीं बनेगी। आप इस एप्लीकेशन के जरिए इंटरनेशनल कॉल कर सकते हैं, शॉप एंड वेबसाइट पर इसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप कॉल टाइमिंग भी लगा सकते हैं कि किस दिन कितने बजे से लेके कितने बजे तक आपके पास कॉल आ सके। और डेटिंग ऐप, सोशल मीडिया, इन सब पर तो आप इसका यूज़ कर ही सकते हैं। अगर आप यहाँ पे किसी दूसरे नेम से कॉल लिंक बनाना चाहते हैं, आप यहाँ पे क्रिएट न्यू कॉल लिंक पे क्लिक करेंगे। जिस भी नेम से कॉल लिंक बनाना है वो नेम डाल के आपको यहाँ पे क्रिएट लिंक पे क्लिक कर देना है। तो उस नेम से आपका कॉल लिंक बन जाएगा। इसकी सेटिंग करने के लिए बस आपको उस नेम पे क्लिक करना है। सबसे पहले आता है एक्टिव टाइमिंग, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जिस टाइम भी आप कॉल रिसीव करना चाहते हैं वो सेटिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप डेली कॉल रिसीव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डेली सिलेक्ट कर लीजिएगा, मंडे टू फ्राइडे रख सकते हैं, या आप यहाँ पे कस्टम दिन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप यहाँ पे कस्टम टाइमिंग भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे स्टार्टिंग टाइमिंग सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आपको एंडिंग टाइमिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। तो अब आपने जो दिन जो टाइमिंग सिलेक्ट किया है उसी दिन और उसी टाइमिंग के बीच आपके आपके पास कॉल आ सकती है। आपके दिए गए समय में अगर आप उस समय बहुत बिजी हो तो आप इस लिंक को डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। बस यहाँ पे डीएक्टिवेट लिंक की सेटिंग को ऑन कर दीजिएगा, तो उस समय भी आपके पास कॉल नहीं आ पाएगी। अगर आपको इस लिंक को डिसेबल करना हो, डिलीट करना हो, तो आप यहाँ पे डीएक्टिवेट एंड डिलीट लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका ये कॉल लिंक यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोबारा से मैं इसी नेम से यहाँ पे कॉल लिंक बना लेता हूँ। तो यहाँ पे जितने भी कॉल लिंक बने हुए हैं उन सब के सामने आपको दो आइकन्स होंगे। फर्स्ट कॉपी लिंक, यहाँ से आप डायरेक्ट इस लिंक को कॉपी भी कर सकते हैं। सेकंड शेयर आइकन, आप यहाँ पे जैसे शेयर के आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से आप लिंक को कॉपी कर सकते हैं। सेकंड क्यू आर कोड, आप जैसे यहाँ पे क्यू आर कोड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे क्यू आर कोड आ जाएगा, जिसे स्कैन करके कोई भी व्यक्ति आपके पास कॉल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसका प्रिंट आउट निकाल के अपनी दुकान पे लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको बस इसको डाउनलोड कर लेना है, तो ये क्यू आर कोड आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। थर्ड है पिन, तो जैसे ही आप यहाँ पे पिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे चार डिजिट्स होंगे। तो ये चार डिजिट आप एक तरह से अपना मोबाइल नंबर मान सकते हैं। इन चार डिजिट के जरिए आपके पास कोई भी व्यक्ति कॉल कर सकते हैं। ये सब मैं आपको यूज करके दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। एंड थर्ड ऑप्शन आता है शेयर। जैसे ही आप यहाँ पे शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप इस कॉल लिंक को किसी भी जरिए शेयर कर सकते हैं। तो चलिए व्हाट्सएप के जरिए मैं अपने दूसरे मोबाइल पे शेयर कर लेता हूँ। तो चलिए अभी इस मोबाइल को रखते हैं साइड में और मैं यहाँ पे दूसरे मोबाइल में आ जाता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे वो लिंक हमें मिल चुके हैं। तो अब जैसे ही मैं इस लिंक पे क्लिक करूँगा तो मेरे सामने कुछ इस प्रकार की स्क्रीन आ जाएगी। देख सकते हैं जिस नेम से हमने उस मोबाइल में अकाउंट बनाया था वो नेम यहाँ पे आ चुके हैं और इसके नीचे यहाँ पे कॉल का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे कॉल पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारे सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं। अगर हम यहाँ पे कॉल फ्रॉम ऐप पे क्लिक करेंगे तो हमें ये प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट कर देगा, जहाँ से हमें सबसे पहले उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, तभी हम कॉल कर पाएंगे। लेकिन हमें यहाँ पे डायरेक्ट कॉल करनी है तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू ऑन वेब पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे अपना नाम एंटर करेंगे, कंटिन्यू। यहाँ पर आपको माइक्रोफोन की परमिशन को अलाउ कर देना है, तो आपकी कॉल यहाँ पे डायल हो जाएगी। तो देख सकते हैं हमारे दूसरे मोबाइल पर यहाँ पे कॉल आ चुकी है। तो मैंने यहाँ पे कॉल को पिक कर लिया। जो सेटिंग आपको सिंपल कॉल में मिल जाती है वो सब सेटिंग आपको यहाँ पे भी मिल जाएगी। आप यहाँ पे म्यूट कर सकते हैं, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे वॉइस कॉल से वीडियो कॉल में स्विच करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे वीडियो कॉल में स्विच हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इस कॉल लिंक में यहाँ पे टाइमिंग लगा देता हूँ या फिर इस लिंक को डीएक्टिवेट कर देता हूँ तो उसके बाद हमारे पास कोई व्यक्ति कॉल ही नहीं कर पाएगा। अगर आपको इन चार डिजिट के जरिए कॉल करना है तो इसके लिए आप यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे।
यहाँ पर आपको fix line dot in website को सर्च कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे वो चार डिजिट यहाँ पे एंटर करने हैं। चार डिजिट नंबर एंटर करने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वही स्क्रीन आ जाएगी जहाँ से आप सामने वाले के पास कॉल कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारे दूसरे मोबाइल पे कॉल आ चुकी है। तो चलिए अभी जानते हैं कि आप इस एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है Fixline, तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ से आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।